सब्सक्राइब करें आपके चैनल Pharma With Pawan को लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Emergency Condition में कौन-कौन से इंजेक्शन यूज किए जाते हैं, चाहे वो Emergency Condition Hospital में हो, चाहे वो Emergency Condition ambulance में हो, चाहे फिर वो Emergency Condition first aid के टाइम हो। अगर किसी इंसान की जान बचानी है तो जान बचाने के लिए Emergency Condition में कौन-कौन से इंजेक्शन यूज किए जाते हैं, पूरी पूरी डिटेल दोस्तों आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, और आपसे ये भी रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ में वीडियो को लाइक भी कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Emergency Condition में जो हॉस्पिटल के द्वारा यहाँ पर इंजेक्शन यूज किए जाते हैं उसमें सबसे पहले इंजेक्शन आता है atropine इंजेक्शन। atropine इंजेक्शन इसकी डोज की हम बात कर लेते हैं तो इसकी डोज होती है जीरो पॉइंट चार मिलीग्राम पर एम एल के हिसाब से। रूट की अगर हम बात कर ले तो ये आईवी भी दे सकते हैं, आईएम भी दे सकते हैं और सब कट भी दे सकते हैं इंजेक्शन को। अब इसकी यूजेस की बात कर लें तो यूजेस ये किस काम आता है। पहला इसका यूजेस है अगर किसी को ब्रेडिकार्डिया हो गया है, यानी अगर किसी की दिल की धड़कन सामान्य से अगर नीचे की तरफ गिर रही है तो उस कंडीशन में यह इंजेक्शन लगाया जाता है जिसकी उसके दिल की धड़कन नॉर्मल हो जाए। दूसरा इसका यूजेस होता है एंटीडोट फॉर ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग। इस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। अगर कोई इंसान कीटनाशक दवाई को पी लेता है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को दिया जाता है ताकि उसके जो कीटनाशक होते हैं वो अंदर से इसके ख़त्म हो जाए। ये एंटीडोट के तौर पे काम करता है। सेकंड इंजेक्शन जो emergency में यूज़ होता है उस इंजेक्शन का नाम है फ्रूसेमाइड। इस इंजेक्शन को लासिक्स इंजेक्शन भी बोल देते हैं। इसके अंदर फ्रूसेमाइड नामक सॉल्ट होता है। इसकी हम डोज की बात कर ले तो ये ट्वेंटी एम जी पर टू एम एल के हिसाब से इसकी डोज रहती है। इसको लगाने की बात कर ले तो इसको हम I am भी दे सकते हैं, इसको हम आई वी भी दे सकते हैं। इसकी हम अब यूजेस की बात कर लेते हैं कि क्या काम आता है। सबसे पहले हाइपरटेंशन के काम आता है। हाइपरटेंशन का मतलब अगर किसी का ब्लड प्रेशर साधारण से ज़्यादा अगर हो गया है, जैसे कि किसी का ब्लड प्रेशर डेढ़ सौ हो गया हो या फिर डेढ़ सौ से एक सौ साठ यहाँ पर किसी का ब्लड प्रेशर हो गया हो, तो उस कंडीशन में लैसिक्स इंजेक्शन लगाया जाता है ताकि उसका ब्लड प्रेशर यहाँ पर नॉर्मल हो जाए। उसके बाद में सेकंड इसके यूजेस की बात करते हैं तो सेकंड इसका यूजेस होता है इंक्रीज यूरिन आउटपुट। अगर किसी के शरीर में एक्स्ट्रा फ्लूइड हो गया है तो एक्स्ट्रा फ्लूइड को बाहर निकालने का भी इंजेक्शन काम करता है। तीसरे इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। तीसरा इंजेक्शन हमारा यहाँ पर डिजॉक्सिन होने वाला है। डिजॉक्सिन इंजेक्शन की हम डोज की बात कर लें तो इसकी डोज रहेगी zero point five M G पर टू एम एल की इसकी डोज रहती है। रूट की अगर बात कर लें तो इसको हम आई we use कर सकते हैं, सिर्फ ये आई वी ही लगता है, I am इसको नहीं लगा सकते। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं कि क्या काम आता है। अगर किसी की दिल की धड़कन सही से नहीं चल रही, कभी ऊपर हो जाती कभी नीचे हो जाती, तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाते हैं ताकि पेशेंट की दिल की धड़कन यहाँ पर नॉर्मल हो जाए। इसको बोल देते हैं इलरेगुलर हार्ट बीट। सेकंड इसकी हम जो यूजेस की बात कर लेते हैं, ये हार्ट फेलियर के भी काम आता है। अगर किसी का हार्ट फेलियर हो जाता है तो उस कंडीशन में भी इंजेक्शन लगाया जाता है। चौथे इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। चौथा इंजेक्शन हमारा यहाँ पर पोटासियम क्लोराइड का होने वाला, जिसको के सी एल भी बोल देते हैं। इसकी डोज की बात कर लेते हैं, इसकी डोज डेढ़ सौ एम जी पर एम एल की इसकी डोज होती है। और इसको कैसे लगा सकते हैं, इसको हम आईवी इन्फ्यूजन में ही लगा सकते हैं, सिर्फ आपको आईवी डायरेक्ट नहीं लगाना, इन्फ्यूजन में किसी ड्रिप वगैरह में इसको हम इसका लगा सकते हैं। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं तो क्या काम आता है। इसके यूजेस होते हैं कि ये हाइपोकैलेमिया में काम आता है। हाइपोकैलेमिया का मतलब होता है अगर किसी में पोटाशियम कम हो जाता है तो पोटाशियम लेवल को इंक्रीज करने के लिए यह इंजेक्शन उसके अंदर लगाया जाता है। अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर कैल्शियम ग्लूकोनेट का होने वाला है। कैल्शियम ग्लूकोनेट का इंजेक्शन की डोज की बात कर ले तो इसकी डोज 100 एम जी पर एम एल की डोज होती है। इसकी रूट की बात कर लेते तो ये I am भी लग सकता है, आई वी भी लग सकता है। अब इसके यूजेस की बात कर लेते हैं तो ये क्या काम आता है, ये हाइपोकैलेमिया के अंदर काम आता है। इसका मतलब होता है अगर किसी के अंदर कैल्शियम लेवल को बढ़ाना होता है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। अगर किसी के अंदर कैल्शियम लेवल कम हो गया उसको बढ़ाने के लिए ये इंजेक्शन दिया जाता है। साथ के साथ में ये मैग्नीशियम टॉक्सिसिटी का भी काम करता है। अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर सोडा बाइकार्बोनेट होने वाला है। इसकी डोजेस की बात कर लेते हैं तो इसकी डोज 75 एम जी पर एम एल की इसकी डोज रहती है। रूट किसकी बात कर लेते हैं तो ये आई वी ही लगता है, I am इसको नहीं लगा सकते। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं कि क्या काम आता है। ये इंजेक्शन जो हाइपरकैलेमिया के काम आता है, यानी प्रेगनेंसी में पोटाशियम की कमी की वजह से माँ और शिशु में कई तरह की समस्या पैदा हो जाती है, उस समस्या को ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और साथ के साथ में ये इंजेक्शन कोकेन टॉक्सिसिटी का भी काम करता है, उसके लिए भी इंजेक्शन लगाया जाता है। अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर फिनार्मिन मेलेट का होने वाला है, जिसको avilinjection भी बोल देते हैं। इसकी डोजेस की बात कर लेते हैं तो इसकी डोज यहाँ पर two point two point seventy five M G पर एम एल की इसकी डोज होने वाली है। रूट की बात कर ले तो इसको आप आई वी भी लगा सकते हो, I am भी इसको लगा सकते हो। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं तो ये एलर्जी कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगा सकते हो। एलर्जी कंडीशन जैसे अगर किसी की नाक बह रही है, किसी को खुजली है या फिर और भी कोई एलर्जी प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को आप लगा सकते हो। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर हाइड्रोकोटेसिन होने वाला है, जिसको प्रीमाकोट नाम से भी आप जानते हो। हाइड्रोकोटेसिन इंजेक्शन की हम डोज की बात कर ले तो ये 100 एम जी पर एम एल के हिसाब से इंजेक्शन लगता है। रूट की बात कर ले तो इसको आप आई we use कर सकते हो। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं तो क्या काम आता है। ये इंजेक्शन जो स्किन एलर्जी के काम आता है। अगर किसी को स्किन एलर्जी हो गई है उस कंडीशन में आप इसको लगा सकते हो। अस्थमा के अंदर भी ये इंजेक्शन काम आता है। अगर किसी को सांस की प्रॉब्लम है उस कंडीशन में उनको आप लगा सकते हो। और साथ के साथ में ऑटो इम्यून डिजीज में भी काम आता है। अगर किसी को फेफड़ों से रिलेटेड अगर किसी को बीमारी है उस कंडीशन में भी आप लगा सकते हो। अगर किसी को ड्रग से रिएक्शन हो गया है तो उस कंडीशन में भी ये इंजेक्शन यहाँ पर लगता है। अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर डाइजापाम होने वाला है। डाइजापाम इंजेक्शन की डोज की बात कर ले तो डोज इसकी टेन एम जी पर टू एम एल की इसकी डोज होती है। रूट की बात कर ले तो ये इंजेक्शन आई वी भी लग सकता है, I am भी लग सकता है। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं तो क्या काम आता है। ये प्रोलोंगेड सीजर्स के काम आता है, इसका यूजेस होता है। प्रोलोंगेड सीजर्स का मतलब होता है अगर किसी को लंबे समय से दौरे की समस्या है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज होता है, दौरों की समस्या को ये दूर करता है।
अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर निट्रोग्लिसरीन होने वाला है। इस इंजेक्शन की डोज की बात कर ले तो ये injection five M G पर टू एम एल के हिसाब से लगता है, यानी वन एम एल में ढाई एम जी इंजेक्शन लगता है। रूट की बात कर ले तो ये इंजेक्शन आई वी इन्फ्यूजन में लगता है, इसको ड्रिप के द्वारा ही दिया जाता है। अब इसके यूजेस की बात कर लेते हैं तो यूजेस में ये हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम को दूर करता है। हाइपरटेंशन अगर किसी को ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो उस कंडीशन में ये इंजेक्शन लगाया जाता है। अगर किसी को चेस्ट पेन की समस्या है उस कंडीशन में भी ये लगाया जाता है। अगले इंजेक्शन की हम बात कर लेते हैं। अगला इंजेक्शन हमारा यहाँ पर डेक्सोना होने वाला है। डेक्सोना काफ़ी कॉमन इंजेक्शन है, सभी को पता होगा इसके बारे में। इसकी डोजेस की बात कर ले तो ये four M G पर टू एम एल के हिसाब से इसकी डोज लगती है। इसके रूट की बात कर लेते हैं, आप आई वी भी लगा सकते हो इसको, आप I am भी इसको लगा सकते हो। अब इसकी यूजेस की बात कर लेते हैं तो क्या काम आता है। ये इंजेक्शन है जो अस्थमा के पेशेंटों के लिए काम आता है। अगर किसी को सांस से संबंधित दिक्कत है उस कंडीशन में इंजेक्शन काम आता है। अगर किसी को एलर्जिक प्रॉब्लम है उस कंडीशन में भी ये इंजेक्शन काम आता है। अगर किसी को सी ओ पी डी नामक डिजीज़ है उसमें भी काम आता है। सी ओ पी डी का मतलब होता है chronic obstructive pulmonary disorder condition में भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। तो दोस्तों मैंने आपको जो Emergency Condition में यूज होते हैं, चाहे वो Emergency Condition Hospital में हो या फिर वो Emergency Condition एम्बुलेंस के अंदर हो या फिर फर्स्ट एड के टाइम पे Emergency Condition हो जिससे इंसान की जान बचाई जा सकती है, वो इंजेक्शन सारे के सारे आपको बता दी है। यही इंजेक्शन जो Emergency Condition में यूज होते हैं। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।